बॉर्णिंग बच्चापाटी आज हम बात करेंगे नया चैप्टर क्लास 10th quadratic equations ध्यानदे इस चैप्टर को ही हमने क्यों लिया है क्योंकि हमने इससे पहले polymers का जो चैप्टर है वो अप्लोड कर रखा है आप polymers के चैप्टर को अच्छे समझें प्रक्टिस करें जो polymers में quality equation में काम आएगी इसके बाद हमने यही चैप्टर स्टाट किया है देखिए इस चैप्टर में की पॉइंट से याने कि हमें क्या क्या पढ़ना होगा पहला होगा कि क्या होती है यानि इसका introduction होगा फिर इसके बाद हम बात करेंगे number of roots यहां roots का मतलब बेटा वह 0 से मतलब ठीक है roots कह दो zeros कह दो या value of variable कह दीजिए यह roots से confused नहीं है value of x कह सकते हो यानि कि variable या zeros बात एक है and nature मतलब जो roots निकल का आएंगे यानि जो x की value निकल का आएगी वह value कैसी होगी इस पर इसका करेंगे फिर करेंगे जो की competition level के लिए बहुत important राइट चलिए शुरू करते हैं इसका introduction पहला है quadratic equation राइट देखिए quadratic equation को पढ़ने से पहले हमें पर quadratic polymers पर जाएंगे quadratic polymers क्या होता है quadratic polymers की form क्या बताई थी हमने a x square plus b x plus c यह quadratic polymers होता है इसमें a जो है जो कोई भी a b c कोई भी real value हो सकती है बट a की value 0 नहीं होनी चाहिए उस वीडियो को जिरूर डंग से देखिए ताकि महां से concept clear हो जाएगा a 0 क्यों नहीं होना चाहिए विट अगर a 0 हो गय गया जब x square term गया तो समझ लग आपको पता है कि quadratic polymers की कितनी होती है दो होती है यह एक स्कॉर रहा ही नहीं तो डिगरी 2 होगी नहीं तो इस अच्छे से देखें अब आप quadratic equation में पॉलिमेंस क्या फरक है सर्थ देखिए यहां वर्ड आ रहा है equation equation नहीं होना यह वाली वैल्यू इक्वल करना है किसके 0 के बास यहीं आपके बास बन गया quadratic equation देखें क्या form बनेगी एक स्कॉर प्लस बी एक स्कॉर प्लस प्लस इक्वल टू जीरो बास इक्वल टू जीरो और वही कंडिशन है एक की वैलो जीरो नहीं होनी चाहिए ठीक है ABC कोई भी रियल हो सकता है करेक्ट है और डिगरी जैसे पॉलिमेंस का अंदर भी quadratic में क्या होते है टू तो यहां भी quadratic equation की डिगरी कितने होते है दो ही होते है important things क्या है equation कैसी भी लिखी हो लेकिन उसे पहले simplify करने के बाद इस form में arrange करना है जिससे हमें इनका ABC पता लग जाए यह होता है क्या x square का coefficient ठीक है और बी क्या होता है एक्सा कोफिजेंट c जिसमें variable ना हो यानि x के ट्रम ना हो अगर x में quality है तो y में quality है तो y के ट्रम ना हो यानि constant ट्रम नहीं बचा कुछा कह सकते है उसे वह सी बचाए और equal to क्या होना चीए 0 इस form अरीज करना है जैसे बाइद वह कोई question आप पाद ऐसे लिखा गया कि एक्स स्क्वाइर प्लास वन वाई एक्स स्क्वाइर इसकल टू फॉर रइट अब पूछाए एक quality equation है क्या अब बिटा ऐसे नहीं देखना कि यहां एक्स स्क्वाइर आ रहा है इसकी डिग्री टू आ रहे है नहीं बिटा पहले मैंने क्या कहा था इसकी form क्या है क्योंकि तब ही पता लगाएंगे तो यहां हमने बता है form क्या होती है एक्स स्क्वाइर प्लस बी एक्स प्लस सी इकुल टू जीरो अब यह देखिए इसकी डिग्री कितनी आ रहे है इसर डिग्री क्या होती है अरे वेरिवल की बड़ी से बड़ी पावर देखो कितनी आ रहे है और इसमतर इक्वाइडिक एक्विशन नहीं है राइट ऐसे कर पास आ गया 2x इंटू x प्लस 3 इस एक्स इसक्वाइर प्लस 7 आगया अब यह नहीं स्क्वाइर देख लिए आपने इसक्वाइडिक नहीं विटा मैंन क्या का था जब तक आप इसे स्टेंडर फॉर्म में न अप्लाइ करनी तो देखे पहले इसको मिल्टिप्लाइब करेंगे क्या बने जाएगा 2x स्कॉाइर प्लस 3 इसको टू हो जाएगा 2x स्कॉाइर प्लस 7 अब इसको इहां इक्वाइब डू लाना है न सबको ट्रांसर बिखाएंगे तो क्या बच गए तो यह सुरी टू थी सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद ही पर लगाएंगे चलिए अब समझ मागे क्वाइब करो एक स्कॉयर प्लस ब्लस प्लस C इकॉल टू जीरो देन आफ्टर डिगरी अब देखो उसकी तू आ रही है इक्वेशन तो यह नहीं है अब आता है कि जब आपके पास मैंने बत बताया कि कि क्वेशन है तो इसकी डिगरी कितनी है टू है राइट जब इसकी टू डिगरी है तो इसका मतलब जो वैरियाबल होगा उसकी वैल्यु भी दो यानि मतलब तो वैलियू सब्सक्राइब यह इसको अक्ट दो आयेगी अ इसका मतलब इसके पास दोरूट्स आएंगे दो या जो इसको के लिकि malaria प्रोट में फिरीयु टॉंऑ भूर्हैक यहां ग्यें अंचे जो भी जिसमें ध्याइंद होगा वह कैसे हों गये इसको discuss करेंगे important है कि वो दोनों value जाएंगी वो कैसी हो सकते हैं बहुत are distant and real roots यानि कि दोनों जो आपके पास variable की value आएंगी वो दोनों value अलग हो सकती है यानि कि अलग-अलग हो सकती है अब मैंने क्या बताया या फिर ऐसा हो सकता है वो दोनों x की value equally हो सकती है जो जाएंगे दो दो एक्स की दो हो सकती है अगर एक्स में आपके पास quality के दहां रहा हूं तो वह दोनों सेम हो सकती है यह हो सकता है दोनों value unreal हो सकती है अन्रियल का मतलब जो यहां बताया कि अब यहां देखिए मैं लिखा है देखिए कई आपके पास जो दो जाएंगे वह दो मतलब हो सकते है और सबसल क्या होता है час मतब के अंदर में दिया है नंबर शिस्ट्म उसको देखिए कि हैं इसरफ ऐग अब अब मैंने बताया कि किसी भी equation के जो quality equation है उसके दो roots होंगे तो हम मैंने पीछे बताया कि वो roots कैसे हो सकते हैं रियल roots हो सकते हैं, unreal हो सकते हैं, equal हो सकते हैं, different हो सकते हैं अब यह किस पर depend करता है, बिना equation को solve करें हम कैसे बताएंगे कि इसके roots जो दो होंगे वो real होंगे different होंगे rational होंगे irrational होंगे unreal होंगे कैसे होंगे यह हमें nature of roots में discuss किया है तो जैसे आपके पास यह quality equation लिखाए बेटा इसकी form यह है ax square plus bx plus e equal to 0 very important points है ठीक है अच्छा अब यह इसकी जो दो roots होंगे यह दो values होंगी इसकी यह एक्स में है तो एक्स की जो दो values होंगी वो कैसे आ सकती है बिना solving करें हम बता सकते हैं तो क्या करना है उसके लिए आपको यहां देखिए a का मतलब होता है x square coefficient b का मतलब होता है x a coefficient और c आपका constant होता है तो सबसे पहले हमें nature of roots चे बात करनी है तो यह जो nature of roots है यह depend होता है b square minus 4ac की value पर यह value निकालने पड़ेगे आपको यह यह होगे x square coefficient b बचा पुचा या निकालने पड़ेगे बस आप सबसे पहले इसकी value निकालने के बाद ध्यान रगना यह b square minus 4ac की value निकालने इसका एक symbol दिया है जिसको हमने d नाम दिया है और d का मतलब इसे कहते है discriminant क्या कहते हैं discriminant मैं बताऊंगा यह b square minus 4ac कहां से आया है चलिए आगे देखो इसका मतलब अगर nature of roots की बात करनी है तो सबसे पहले हमने b square minus 4ac की value निकाली वो value अगर आपके greater than 0 आती है greater than 0 का मतलब 0 से बड़ी यानि कोई भी positive number आता है तो हम कहेंगे कि उसके roots कैसे होंगे इसके roots आपके real or distinct होंगे distinct मालब अलग-अलग x की दो value जाएंगे और real होगा right clear हो गया real होगे और different roots होगे clear अब यहां मैंने एक चीज़ बताईए कि real or different होगे right समझ मा गया तो यहीं से एक चीज़ निकल काती है कि सर यहां से क्या rational और irrational का पता लग जाएगा बिल्कुल प पता लग जाएगा कैसे बता लग जाएगा देखो अगर आपने 20 square minus 4ac की value निकाली इसकी वह निकाली और वह वैल्यू एक perfect square number आता है perfect square number का मतलब मैंने बताया जिसे डिक अब यह जो 20 square minus 4ac है नहीं वो डी है यह जिसकी डिस्क्रिमिनेंट है उसकी value perfect square number जिसे 1 आ गया 1 का root 1 होता है 4 आ गया 4 का root 2 होता है 9 आ गया 25 आ गया 35 आ गया perfect square number आ गया root पूरा पूरा निकलता है तो वो दोनों roots आपके rational होंगे अगर perfect square नहीं आ रहा है आपका 20 square minus 4ac की value इसका मतलब roots आपके कैसे होंगे irrational होंगे यह रूट अंदर आएगा ठीक है value नमबर सिस्टम में देख 0 आ गये तो you can say जिसके roots यान इसकी values कैसी होंगी real and equal होगा मतलब x की दो values वो तो same ही होगे आपके बास ठीक है 4ac greater than 0 इसका मतलब है roots are distant roots are distant and real और अगर मैं equal to का sign लगा देता हूं simple yes यह तो इसका मतलब distant बड़ नहीं जुड़ेगा यहां लिखेंगे बस roots are real बस अगर roots are real तो बस greater than equal to लगाना है roots are real और लिखा roots are real and distinct तो यह equal to नहीं आएगा यह गड़े दिन का sign आएगा राइट चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम चेक करते हैं जो मैंने लिखा इसका मतलब क्या है देखें एक example लिखा है मैंने 3x square minus 4x plus 7 equal to 0 लिखा है तो सबसे पहले बच्चों ABC की value निकालने आने चा बनाने के बाद आप compare करके देखिए x square से a into हो रहा है यानि x square coefficient a होगा और x से b into हो रहा है यानिकि x coefficient आपका b होगा ध्यान रखना दियान रखना बी क्या है minus 4 होगा यह plus लग रहा है और c क्या होगा बचा हुआ क्या लिखा है 7 नहीं minus 7 with sign लेना है आपको ध्यान रखना ठ और different route होंगे यह दो एकसी अलालग values आएंगी अब दिमाम question आता है जो different value आएंगी क्या वो rational होगी या irrational देखो क्या आया वैल्यू आपके पास 100 आया 100 क्या है एक perfect square number है क्यों कि 100 का root कितना आता 10 आता है अगर यह perfect square number आता है तो definitely roots are rational बही होगे अगर परफेट square नहीं है तो irrational होगा right next question example देखो यह लिखा हुआ है यहां से ध्यान रखना x square coefficient देखो ध्यान रखना x square लिखा है यहां कोई कुछ भी number नहीं लिखा है इसा मतलब 1 in 2 रहा होगा इसा मतलब यहां A की value 1 हो गई B की value कितनी है minus 2 है ठीक है C की value कितनी है 1 है यह B square minus 4A की value निकाली calculate करा कितना value 0 आया तो जैसे 0 आ गया तो roots are equal कह सकते है और 0 is also real number you can say that roots are real and equal correct है चलिए और एक ची बड़ा observation अच्छा है कि अगर जिसी के roots आपके 0 आ रहा है न अगर डी 0 आ रहा है तो definitely यह whole square बन रहा होगा या तो A plus B का whole square बन रहा होगा या A minus B का whole square बन रहा होगा यह observation इसकी mean observation ठीक ह अब आगे नेक्स देखेंगे नया example जिसमें A की value रखा B रखा C रखा 20 को minus 4 इसी निकाला यह calculate करा कितना है माइनस आया नेगेटिव आ गया माइनस 351 जब नेगेटिव आया तो roots are real नहीं होगे unreal होगे राइट है और unreal होगा तो इसका मतलब 10th class में solve नहीं करना 11 जाक्ष ब क्या सकते हो इसके अलावा और कुछ टर्म क्यों नहीं आ सकती यह value क्यों आ रहे है देखिए क्यों आ रहा है इसका region हम दे रहे हैं मैंने लिखा वाई 20 को minus 4 इसी मतलब इसकी value पर क्यों depend कर रहा है यह देखिए क्लियर है तो इसको समझने के लिए बिटे देखो आपने linear equation पड़ा होगा जहां लिखा है 2x plus 7 is equal to 0 लिखा है तो यहां से अपने x value कैसे निकालते थे 2x is equal to minus 7 और x की value minus 7 by 2 लेकिन quadratic equation में क्या यहां direct x की value निकाल सकते हैं क्या नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि x की value निकालनी है वो left side में रखना है यहां x square भी और x भी है तो आप ऐसे में x की value नहीं निकाल सकते हैं x जो है दो बार आ रहा है एक बार x square की form में आ रहा है एक x की form में आ रहा है तू टाइमस आ रहा है इसलिए हम direct linear जैसा solve नहीं कर सकते हैं क्या करना पड़ेगा फिर हमने लिखा कि अब आप क्या करेंगे इस पूरे को कुछ इस तरह से convert करें कि यह किसी का whole square बन जाए या त सबसे पहले क्या करना है आपको multiply करना है फोरे का मतलब जो आपके पास x square का coefficient लिखा है उसके 4 टाइमस से multiply कर देना है इसलिए मैंना क्या लिखा फोरे यह बहुत यूजपूल है complete the square का अंदर जो एक्स का x square coefficient लिखा है उसके 4 टाइमस इंटू कर देना है हमेशा तो जैसे हमने 4 a से इंटू किया लिखा था ए तो यहां 4 a से इंटू किया मैंने इंटू करने से यह result आ जाए ठीक है अब हमें पता है कि whole square जब बनेगा दो a plus b या a minus b का दो formula होता है a square plus minus 2 a b और plus b square यह form होती है इस क्या बन गया अब जैसे मैंने 4 a से इंटू करा यह result आया तो इसको हम क्या लिख सकते हैं 4 a square x square इसे लिख सकते है 2 a x का whole square इसो और खोलेंगे यह value आएगी बेटा यह देखो मैंने यह लिखा है 2 a x का whole square ठीक है अब आप इसके बाद में क्या रहा है यहां देखे 4 को split करें इस 4 को split करेंगे 2 into something 4 में से 2 अलग निकाल दिया 2 a तो इसको इसको मैंने split कर दिया 2 into 2 a x तो क्या बज़ गया आपको पास into में b बज़ गया इससे split करना आ चाहिए कुछ नहीं आसानी स्पिट करना बिटा यहां से 4 आ रहा है 4 में 2 अलग कर दो 2 बच गया 2 A X तो मतलब A और X आएगा यह रहा A और यह रहा X क्या बच गया इंटू में B बच गया ठीक है और यह जो प्लस 4 A से इसको ट्रांस्पोर कर जाएए इसको ट्रांस्पोर्स कर दिया मैंने यह आ गया अब मिर पास यह A स्कॉर आगया यह देखो 2 A B की वैल्यू है यह यानि के Allsquare लेकि आ चाहिए मुझे B स्कॉर चाहिए तो यह तो 2 है यह A की वैल्यू है यहां B स्कॉर यह है तो यह जो बचा हुआ है इसके a square को both side add कर जाना यहां add कर दिया मैंने इधर भी add कर दिया ठीक है जैसे add करेंगे यह whole square बन जाएगा किसका whole square बन जाएगा यह देखो a square plus 2ab plus b square यह यह बन गया a plus b का whole square यहां अगर minus होगा तो यह minus का whole square बन जाएगा और यह equal to में यह result आगया ठीक है अब बात कर रहते हैं ब्लस माइनस root of this कर दिया अब है important चीज़ लेखिए अब यहां पर आपके पास actual में 20 square minus 4ac क्यों लिया क्योंकि यह जो सारी कहानी है यह root 20 square minus 4ac पर डिपेंड करता है क्योंकि अगर root में कोई value positive आता है तो वो आपका real number होगा root में कोई भी negative आया उसे हम imaginary number कहते हैं यानि कि unreal number कहते हैं द्यान रखना तो हमने क्या कर दिया कि इसका एक symbol द्याल दिया कि इस पूरे को बार बार ना लिखने की बज़ा है मैंने इसको लिख दिया अगर मैंने बताया अभी देखो root के अंदर कोई value positive आ रही है कोई भी नंबर आ रहा हो लिए positive आ उसे real कहेंगे अगर root के अंदर कोई negative आ रहा है तो उसे unreal कहेंगे तो देखिए सारी कहानी किस पडिपेंट हो रही है अगर माल लिजे यह अंदर वाली जो value है वो positive आ रही है पॉजिटिव लगा सकते हो इसको आगे बाइट करती है वैसे जीरो हो या जीरो से बढ़ा हो उस पोजिशन में roots कैसे आएंगे इसके real आएंगे यह positive आ रहा है रियल नमबर के सासथ कैसे roots आएंगे इसके different आएंगे और अगर यह number by the way डी की value जो है वो perfect square आ गया तो root बहार निकल जाएगा इस root के अंदर hundred आ गया तो root के तना आगया 10 आगया 10 कैसे नमबर है rational इसलिए वो rational हो जाएगा और root से बाहर ने निकला तो इसलिए वो irrational हो जाएगा और अगर डी की value के आए आए आपकी less than zero यानी negative आई तो मैंने कहा ना root में negative क्या बन जाएगा unreal और अगर डी की value zero ही आ होते हैं लेकिन अगर आपने यह नहीं लगाया तो लिखेंगे रूट से रियल एंड डिफ्रेंट लिबर आएगा देर जान लिखना है अब आपको समझ मांगा perfect square का मतलब भी अगर यह जो value है इसके अंदर perfect square number आएगा तभी उसका root बाहर निकलेगा जैसे वह रूट से ब डिफ्रेंट डिफ्रेंट अप्रोच देंगे उस ट्रिक्स भी देंगे कि आपको factorization में किस तरह से help मिल सकते हैं इन ट्रिक्स से ओके एंक्यू बाबाए